हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं क्लास फिफ्थ इंग्लिश का chapter 17 sing a song of people. तो हम आज के वीडियो में इस चैप्टर के क्वेश्चंस एंड आंसर डिस्कस करेंगे। So let us start with the new words. The first word is subway and the meaning is underground passage for the people to cross. तो अक्सर क्या होता है, जैसे कि दो कोई रोड है, ये इसके दो साइड्स हैं, एक साइड इस तरफ दूसरा साइड इस, इस तरफ। तो इसको क्रॉस करने के तो एक तरीका सिंपल है कि आप रोड से एक तरफ से दूसरे तरफ आ सकते हैं, लेकिन एक दूसरा तरीका भी हो सकता है कि अगर ये रोड बहुत बिजी होती हो तो फिर हम क्या करेंगे कि इस रोड के नीचे से एक अंडरग्राउंड पैसेज बना देंगे। तो ये जो अंडरग्राउंड पैसेज होगा that will known as subway. Underneath, underneath मतलब बिलो या किसी चीज के नीचे। एलिवेटर, एलिवेटर से सिंपली लिफ्ट, आपने देखी होगी ऊंची बिल्डिंगों में, बिल्डिंग्स में लिफ्ट लगी होती है जिसके थ्रू हम ऊपर नीचे जाते हैं। Grumpy, grumpy means ill tempered, यानी जिसका व्यवहार बुरा हो, बुरे व्यवहार वाला व्यक्ति या बुरे मूड वाला व्यक्ति। Now the question is which modes of transport do the people use to move around in the city? City में लोग कौन से मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट यूज करते हैं? I hope अपने मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट के बारे में पढ़ा होगा, जैसे कि mode of transport by air होता है, बाय लैंड होता है, बाय सी होता है। तो और एयर में फिर आप एयरप्लेन कह सकते हैं, लैंड में बस है, कार्स हैं, सी में शिप है, बोट है, इस तरह के मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट होते हैं। तो सिटी में किस तरह के मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट यूज होते हैं to move around the city, in the city? People use buses and taxis to move around the city, move around in the city. People bus और टैक्सीज का यूज करते हैं। What are the things that people carry with them while moving around? लोग कौन सी चीजें अपने साथ कैरी करते हैं यानी लेकर के चलते हैं? People carry their hats and umbrellas with them while moving around. वो मूविंग करते हुए अपने साथ अम्ब्रेला और हैट्स लेके चलते हैं। Where all do you find these very busy people? Busy का मतलब होता है बहुत व्यस्त, यानी जो लोग बहुत किसी काम में लगातार लगे हुए हों उन्हें हम लोग बिजी कहते हैं, व्यस्त कहते हैं। तो आपको इस तरह के बिजी पीपल, व्यस्त लोग कहाँ मिलते हैं? We find busy people on sidewalk, subway, tall building and riding elevator, यानी कि हर जगह लगभग, कहाँ पर, इन द सिटी। तो वी कैन आल्सो से, इसका आंसर एक तरीके से ये भी आप लिख सकते हैं शॉर्ट में कि we find busy people in the city, ये भी एक आंसर हो सकता है। दूसरा आंसर है कि थोड़ा एक्सप्लेन कर दिया गया है कि busy people on the side way, subways, tall, tall buildings, riding elevator, इन सब जगहों पे आपको बिजी पीपल मिलते हैं, ठीक है। दो तरीके से आप लिख सकते हैं। Where have you seen crowds of people, आपने लोगों के क्राउड्स कहाँ पर देखे हैं? I have seen crowds of people in the mall, आपने मॉल में देखा है। But again again you can write the answer in the form of like city. I have seen the crowd of people in the city और on a road in a city, on a road, आप ये भी लिख सकते हैं इन अ सिटी, ठीक है। तो किसी गांव की रोड पर नहीं, सिटी की रोड पर, ठीक है। तो वहां आपको क्राउड ऑफ पीपल दिखाई दे सकते हैं। यहाँ पे पीपल इन द मॉल लिखा हुआ है, ये भी एक तरह के सही है, आप लिख सकते हैं। Why do you think all these people are in hurry, तो ये लोग हरी मतलब जल्द, जल्दबाजी में, ठीक है। तो why do you think these people are in hurry, these people are in hurry because they have got a list of things to do. उनके पास पूरी एक लिस्ट है, उनके बहुत सारे काम करने हैं। ऐसा नहीं कि उनके पास सिर्फ एक काम है, बहुत सारे काम हैं, इसलिए वो लोग बहुत जल्दबाजी में हैं। In less amount of time, यानी कि थोड़े से समय में बहुत सारे काम करने हैं, इसलिए ये लोग बहुत जल्दबाजी में हैं। Let's write the opposite of the following word. तो अपोजिट हमें लिखना है फॉलोइंग वर्ड्स को। अपोजिट का मतलब होता है उल्टा, या हम लोग इसको बोलते हैं एंटोनिम्स भी बोल देते हैं, ठीक है, antonyms, M S, okay, antonyms भी बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम स्लो है वर्ड तो स्लो का एंटोनिम होगा फास्ट, बैक का एंटोनिम है फॉरवर्ड या फ्रंट, बिलो का एंटोनिम है अबव, लाउड का है साइलेंट, अप का है डाउन, टॉल का है शॉर्ट, क्राउड का है एम्प्टी, ठीक है, एम्प्टी आप कह सकते हैं, एंड गो का है कम। ओके, तो आप अपने हिसाब से भी इसको सर्च कर सकते हैं। आपके मीनिंग्स कुछ, अगर आप जो भी मीनिंग मिलती हो आप उसके अपोजिट मीनिंग वाले वर्ड्स का यूज कर सकते हैं। Okay, now then there is, जैसे हमारे यहाँ पर आंसर यहाँ पर है स्लो का फास्ट, बैक का फॉरवर्ड, यहाँ पे फ्रंट भी हो सकता है, बिलो, अप, क्लाउड का साइलेंट, क्वाइट भी हो सकता है, अप का डाउन, टॉल का शॉर्ट, क्राउड का इंडिविजुअल यहाँ लिखा हुआ है, इसे हम लोग एम्प्टी भी कह सकते हैं, ठीक है, गो का कम। Okay, I hope it is clear.
So now read and listen to these two poems with your partner and find out what are the things that the village child and the city child like. तो सो अब आप देख सकते हैं, आप यहाँ पर एक विलेज चाइल्ड है जो अपने हिसाब से बता रहा है कि उसे क्या चीज़ पसंद है अपने घर पर, और वहीं एक सिटी चाइल्ड है जो बता रहा है कि उसे क्या चीज़ पसंद है इस घर पर। तो इस एक्टिविटी में हम लोग क्या समझते हैं, इस एक्टिविटी में हम लोग ये समझते हैं कि चाहे कोई घर विलेज का हो चाहे शहर का हो, उसे अपनी चीज़ें पसंद होती हैं। तो इसका मतलब ये है कि हर जगह खूबी होती है, शहर में भी कुछ अच्छाइयाँ हैं, ज़रूर कुछ दिक्कतें भी हैं। And similar way there are some good things in the village and obviously there are some problems there too. So it is we who see, we interpret these things. My home is a house near a wood. तो ये गांव में जंगल के आसपास लोगों का घर होता है, वहाँ हरियाली बहुत ज़्यादा होती है एंड, uh, पेड़ बहुत ऊंचे होते हैं। और लेकिन कुछ दिक्कतें हैं, जैसे कि अक्सर लोग लोनली अकेले हो जाते हैं, बहुत सारे फ्रेंड्स नहीं होते हैं, तो ये सारी दिक्कतें हैं। वहीं पे आपको बर्ड्स एंड फ्लावर्स सारी मिल जाती हैं विलेजेस में। सिटी के साथ अपनी कुछ अलग प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन कुछ अच्छाइयाँ भी हैं। वहाँ पर आने जाने के लिए बहुत सारी सुविधाएं हैं, बसेस हैं, मोटर हैं, ओके एंड there, लेकिन वहाँ पर देखिए घास के मैदान नहीं है खेलने के लिए, आपको बहुत मतलब, अ, एक आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट में कर रहना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें अच्छाइयाँ हैं और कुछ बुराइयाँ भी हैं वहाँ पे। तो दोनों तरफ अच्छाइयाँ भी हैं, दोनों जगह बुराइयाँ भी हैं। Okay. So the student, the, uh, sorry, the people who live in the cities often wish they could live in quiet towns. Do you like the place do you live in? अक्सर ऐसा होता है कि जो लोग शहरों में रहते हैं उनको पसंद, उनको वो लोग सोचते हैं कि काश हम किसी शांत जगह पर, जंगलों में, गांव में, एक जगह पे, अ, शांत जगह पे रह पाते हैं जहाँ भीड़ भाड़ कम रहती है, पोल्यूशन कम रहता है। तो आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, जहाँ आप रहते हैं उसके बारे में, तो आपको बताना होगा। जैसे हमारे एग्जाम्पल में ग्वालियर के बारे में बताया गया, लेकिन आप अपनी जगह के बारे में बता सकते हैं। Did you observe that in the poem the last words in every second and fourth line rhyme with each other? Can you write a four-line poem? तो यहाँ पे राइमिंग के बारे में बताया गया है। तो जब यहाँ पे राइमिंग के बारे में डिस्कस कर रहे हैं तो फिर मैं आपको एक बार एग्जांपल के तौर पे मैं आपको यहाँ दिखाना चाहूँगा कि ये हमारी पोएम है और इसमें आप देख सकते हैं कि जो लास्ट वर्ड है ये यहाँ पर, ये जो सेकंड लाइन है और लास्ट लाइन है, ये आपस में राइम कर रहे हैं सारे, हर जगह पे हम ये देख सकते हैं। Sing a song of people walking fast and slow, Up and down they go, ये देखिए राइम हुआ है second and fourth. Again bus और अस राइमिंग है, ग्राउंड एंड राउंड राइमिंग है, डोर्स एंड पोर्स राइमिंग है। तो राइमिंग का मतलब वो हुआ कि जिसकी लास्ट की साउंड एक जैसी आए, स्पेलिंग से मतलब नहीं है, साउंड से मतलब है, आवाज एक जैसी आए, जैसे डोर्स, पोर्स, ग्राउंड, राउंड। तो इसमें स्पेलिंग भी कभी-कभी सेम हो जाती है, थोड़ा सा डिफरेंस भी हो सकता है, लेकिन साउंड एक जैसी आएगी, जैसे स्लो, गो। तो इसको हम लोग बोलते हैं rhyming. Find out how many people are there in our country. Do we have enough land for all the people on the earth? Is there enough food and water for all the people? तो आपको पता करना है कि हमारे कंट्री में कितना लैंड है, कितने लोग हैं, और क्या हमारे पास इनफ लैंड है हमारी धरती पर, अर्थ पर जितने भी लोग रहते हैं, और क्या इनफ फूड है और वाटर है सबके लिए। तो ये बहुत ही अच्छी एक्टिविटी, आप सब इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। This is a very fine and good activity. In this activity you come to know about the how many peoples are there in your country and how many and what size and what amount of land you have, what size of land you have in your country. This is a very good activity. Okay, but one thing more, it is a, a type of discussion activity where you can find out कि क्या हमारे पास enough food है या water है। तो ऑब्वियसली आप सभी जानते हैं कि इनफ फूड तो है, लेकिन जिस तरीके से पॉपुलेशन हो रही है ये कभी भी दिक्कत आ सकती है फूड और वाटर की, इसलिए हमें वाटर और फूड दोनों बहुत प्रिकॉशंस तरीके से सेव करते हुए यूज़ करना है, उसे वेस्टेज नहीं करना है। Okay, find out the following from the ten families living in your neighbourhood. अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है, तो इनको अपने आसपास के टेन फैमिलीज के में से पता करना है। ठीक है, आपको अपनी एक बुकलेट या एक पेपर लेके जाना है, अपने आसपास टेन फैमिली से विजिट करना है और वहाँ से आपको पता करना है इन क्वेश्चंस के आंसर। क्या-क्या क्वेश्चंस हैं। Children below five years of age, five years of age से नीचे कितने बच्चे हैं आपके घर के आसपास, फिर फाइव से फोर्टीन ईयर्स के कितने बच्चे हैं, फोर, फिफ्टीन से ट्वेंटी ईयर्स के कितने बच्चे हैं, ट्वेंटी वन से फिफ्टी तक के कितने बच्चे हैं, and old people who are above fifty. तो ये आपको पता करना। और total number of people in the family, और आपके फैमिली में टोटल कितने लोग हैं। तो जब आप इन चीज़ों के क्वेश्चंस पता करेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ों के आइडियाज़ लग जाएंगे कि आपके आसपास किस तरीके के लोग रहते हैं। ठीक है, अच्छा, इसके साथ साथ आपको एक चीज़ और पता करनी है, how many members are educated in each family. आपके आसपास जितनी भी जो दस फैमिलियों से आपने विजिट किया उसमें कितने लोग पढ़े लिखे हैं हर फैमिली में, and from amongst the ten, ten families how many are educated, और कुल मिला के जो दस परिवार हैं उसमें कितने लोग एजुकेटेड हैं टोटल।
ठीक है, अब यहाँ पे सैंपल तरीके से एक्टिविटी को करके दिखाया गया, लेकिन आप इसको आसानी से कर सकते हैं। आपको सब अपने घर के आसपास विजिट करना है। You have to visit the places around you and there you have to count them as per the questions which they are giving. Interview your teacher and get her response in the following question. अपने टीचर का इंटरव्यू लीजिए और उनका रिस्पॉन्स इन क्वेश्चंस पर नोट डाउन करिए। And this is a very good activity, interesting activity. First question है, why did you become a teacher? How do you come to school every day? Do you have any pets? What kind of books do you like to read? And what are your hobbies? This is a good question. You can take an interview from your teacher. But one thing more important है, यहाँ पे सिर्फ टीचर के बारे में बताने की कोशिश नहीं की गई है। आपको ये ध्यान देना है कि एक सिटी में आपके घर के आसपास, सिटी की बात हो रही है, एक सिटी में आपके घर के आसपास किस किस तरह के लोगों के ऑक्यूपेशंस होते हैं, ऑक्यूपेशन, ओके। तो यहाँ पर तो हमने टीचर को लेकर डिस्कस कर दिया, लेकिन इसके अलावा और भी बहुत सारे तरह के ऑक्यूपेशंस हो सकते हैं, जैसे doctor, engineer and many other things, some are businessman. So आपको पता करना है कि घर के अपने आसपास किस तरह के ऑक्यूपेशन होते हैं। जैसे कि अभी आपने ऊपर एक सर्वे किया है, इस सर्वे में अपनी ओर से एक क्वेश्चन और आप जोड़ दीजिए, आपको पता करना है। इस तरीके से आप अपने घर के आसपास के लोगों के ऑक्यूपेशंस पता कर सकते हैं। Occupations means what the people are doing as their profession to earn the living, that is known as occupation. Okay, so now also now you can write a paragraph about your teacher with the information you have gathered. तो जो ऊपर जो आपने अपने टीचर का इंटरव्यू लिया है उसके अनुसार जो आपको इंफॉर्मेशन मिली है उस इंफॉर्मेशन के अनुसार आप अपने टीचर के ऊपर एक पैराग्राफ लिख सकते हैं। This is very good and interesting activity. Okay, so it ये आप अपने अपने हिसाब सबका डिफरेंट होने जा रहा है, but this is a very good activity. I hope you have enjoyed discussing the exercises and question and answer of this chapter. If still you feel any problem, आपको कोई भी प्रॉब्लम फेस होती है तो आप कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताइए। Thank you friends.